दोस्तो यह वीडियो शुरू होने से पहले मैं आपको रिक्वेस्ट करता हूँ कि आप मेरे यूटूब चैनल स्टेंड को सब्सक्राइब जूरू कर लें तांकि मेरे चैनल की आने वाली अपडेट्स आपके तक पहुंचती रहें दोस्तो इंदूर में माक्स ना पहने पर यूट की बेहर में इसे पिटाई हुई और वीडियो वारल होने पर दो कॉंस्टेबल को सस्पेंड कर दिया गया है दोस्तो इंदूर शेर में मंगलवार को चेकी अबयान चल रहा था इस दोरान एक 35 वर्चिया शक्स बीना मास्क पहने दिखाई दिया पुलिस के दो जवानों ने उसे रोक लिया अचानक जवान उस आदमी को पीटने लगा दोस्तो देश में करोना केस बढ़ते जा रहे हैं और नीमों का सक्ती दे पालन कराय जा रहा है अलांकि इस सक्ती के दुरान कई बार सिमाय लांग दी जा रही है और कभी पिटाई तो कभी बस लुकी की खबरे सामने आ रही है ऐसा ही एक मामला मद्या प्रदेश के इंदोर में सामने आया है जहां मास्क नए पहने पर एक आदमी की दो पुलिस वालों ने जम कर पिटाई की दोस्तों एक समचार अजंसी के मताबिक इन दो शेर में मंगलवार को चेकिंग अब बयान चल रहा था इस दुरान एक 35 वर शेया शक्स बीना मास्क पहने दिखाई दिया पुलिस के दो जवानों ने उसे रोक लिया अचानक जवान उस आदमी को पीटें लगे इस पिटाई के वीडियो वारल हो गया जिसके बाद आला अधिकारियों ने अरोपी दोनों पुल्स करमीयों को सिस्पेंड कर दिया हलांकि पुलिस का दावा है कि पहले मास्क ना पहने वाल सक्स ने बसलुक की और पुल्स करमीयों को गाली देने लगा वारल हो रहे वीडियो में दो पुल्स करमी मास्क ना पहने वाल सक्स को बुरी तरह पिटते हो दिखाई दे रहे हैं बागरीन दावा किया कि पीडित मास्क नहीं पहने हुआ था और पुल्स कर्मियों ने उसे कोईड मान का उलंगन करने पर रोका था दोस्तो पुल्स इतकारी ने दावा किया कि उस वक्ती ने एक कॉंस्टेबल का कॉलर पकट लिया फिर दोनों कॉंस्टेबल को गालें देने लगा और मारपिट करने लगा एसपी बागरी निकाग गटना की वीडियो जो सोशल मेडिया पर वारल हो रहा है उसे पुल्स की शवी को धूमिल करने के लिए संबादित और क्रोप किया गया है दोस्तो देश को करोना की मार जेलते हुए काफी वक्त हो गया है और ऐसी चुनिंदा वीडियो सामने आ चुकी है तो दोस्तो पुल्स की इस बहरमी पर आपके क्या रहा है इस बात को कमेंट बॉक्स में जुरू पताएं इस वीडियो के आंतर बने रहने के बोबाद निवाद अगर आपको ये वीडियो जी लगी हो तो मेरे यूटिव चैनल सेंड उतको जू लाइक सस्क्राइब और शेयर करें ठैंक यू फर वोचिंग इस वीडियो